Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ बच्चों को Diaper पहनाना सही है या नहीं, और सही है तो कितना सही है। Diaper पहनाने से पहले आपको क्या क्या बातें याद रखनी चाहिए, मतलब क्या आपको टिप्स फॉलो करने चाहिए जिससे आपके बच्चे को रैशेज़ भी ना हो और बच्चा Diaper में कंफर्ट भी फील करे, और अगर उसको बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील हो रहा है तो आप उसको किस तरह से Diaper चेंज कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, ये सब कुछ हम जानने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए, अगर आप जानना चाहते हैं कि ये वीडियो में मैं क्या आपसे बातें करने वाली हूँ तो फिर जल्दी से अपने वीडियो में मूव ऑन करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Diaper पहनाना बच्चों को ठीक है या नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, Diaper पहनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बस इतना होना चाहिए कि Diaper आपका अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। कभी भी हमें बैड क्वालिटी जो रोड साइड में चीप मार्केट में डायपर्स मिलते हैं अपने बच्चों के लिए कभी भी यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो हम अपने बच्चे के प्राइवेट पार्ट में यूज़ कर रहे हैं। इसलिए हमें हमेशा बच्चे के लिए अच्छे क्वालिटी का ही Diaper चूज़ करना चाहिए। मैं आपसे ये नहीं कहती आप ये Diaper खरीदिए वो Diaper खरीदिए, आपको जो Diaper अपने बच्चे के लिए सही लगता है आप वो Diaper अपने बच्चे के लिए सेलेक्ट करिए और फिर उसको वही यूज़ कराइए। टिप नंबर 2, Diaper पहनाने से पहले आपको हमेशा अपने बच्चे के प्राइवेट पार्ट में रैशेस क्रीम ज़रूर लगानी है। रैशेस क्रीम ये नहीं है कि वो मार्केट की महंगी हो, आप घर का कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, वो पैराशूट का हो या पतंजलि का हो, कोई भी ऑयल हो, आपको पैराशूट नारियल ऑयल ज़रूर यूज़ करना है अपने बेबी के प्राइवेट पार्ट में Diaper पहनाने से पहले। इसलिए आपको हमेशा रैशेस क्रीम ज़रूर यूज़ करनी है जिससे कि बच्चे का जो Diaper है और जो स्किन है वो एकदम कांटेक्ट में ना रहे। उसमें ऑयलिंग करने के बाद आप फिर Diaper पहना दीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। टिप नंबर 3, Diaper पहनाने से पहले आपको हमेशा अपने बच्चे के साइज़ का पता होना चाहिए। बच्चे का साइज़ क्या है, वेट क्या है, उसी हिसाब से आपको अपना Diaper परचेज़ करना है। अगर आपने ओवर साइज़ का Diaper ले लिया है, माएँ सोचेंगी कि मैं बड़े साइज़ का ले लेती हूँ, उसमें ज़्यादा सुसु एब्जॉर्ब करेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपने बड़ा Diaper ले लिया है तो बच्चे को बहुत ही अनकंफर्टेबल होगा, क्योंकि वो उसके पैर में, थाइज में लड़ेगा और उसको चलने में भी बहुत दिक्कत होगी। तो उसकी चाल भी वो सीधी ना हो करके वो टेढ़ी हो जाएगी, क्योंकि उसके साइज में Diaper अड़ रहा है, लड़ रहा है, बच्चे की चाल में इफेक्ट पड़ सकता है। इसलिए बच्चे को कभी भी ओवर साइज का Diaper ना पहनाएं। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं बच्चे को Diaper पहनाना ठीक है या नहीं है। तो उसके लिए टिप नंबर 4 ये है कि आप बच्चे को दिन भर Diaper ना पहनाएं। कोशिश करें कि आप उसको दिन भर खुला ही रखें। रात में आप बच्चे को Diaper पहना सकते हैं। ठंड का मौसम है, आपकी भी आंख लग जाती है, बच्चे का अगर सुसु कर दिया, वो गीला है तो उसको अनकंफर्टेबल फील होगा। कोई भी गीले में रह करके कंफर्ट नहीं फील कर सकता है। इसलिए आप अपने बच्चे को कोशिश करें दिन में Diaper ना पहनाएं, रात में आप Diaper पहना सकते हैं, लेकिन अगर वो ज़्यादा सुसु कर रहा है तो आपको एक बार रात में भी उसको उठ करके चेक करना होगा, कहीं उसका Diaper भर लीक तो नहीं कर रहा है, फिर आप उसको चेंज कर सकते हैं। इस तरह से आप दिन और रात में डिवीज़न रखें, मतलब दिन में ना पहनाएं, रात में पहनाएं, तो बच्चे को भी थोड़ा सा पता चलेगा कि मैं दिन में बिना Diaper के घूम रहा हूँ, मुझे सुसु आएगी तो मैं मम्मा को बताऊँगा। मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाया है कि बच्चे को अगर सुसु पॉटी की ट्रेनिंग देनी है तो आप कैसे दे सकते हैं। अगर आपने वो नहीं देखा है तो मैं उसकी लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट टिप ये है कि अगर बच्चे को सर्दी जुकाम हो गया है, कोल्ड हो रहा है, तो आपको ज़रूर Diaper पहनाना चाहिए, क्योंकि अगर बच्चा बार बार ठंड में, मौसम ठंडा है, मतलब विंटर्स है, और विंटर में अगर बेबी शुशु कर रहा है और उसको और ज़्यादा ठंड लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो आपको तब भी बच्चे को Diaper ज़रूर पहनाना चाहिए, जिससे कि बच्चे का जो बॉडी है वो गीला ना हो और उसको अनकंफर्टेबल भी फील ना हो। तो आप उस समय भी बच्चे को Diaper पहना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ओवरऑल बात करेंगे तो पता आपको ये चलता है, हमारा पूरे टॉपिक का शीर्षक ये निकलता है कि आपको Diaper पहनाने में कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको Diaper अच्छा चूज़ करना है, ओवर साइज़ नहीं लेना है, बच्चे की वेट को देख करके ही आपको Diaper लेना है और समय समय पे Diaper चेंज करते रहना है, रैशेस क्रीम लगानी है। तो ये सब बातों को ध्यान में रख करके आप अपने बच्चे को Diaper पहना सकते हैं। ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है जिससे Diaper पहनाने से ये हो जाएगा, कुछ वो हो जाएगा। लोग कहते हैं चाल खराब हो जाएगी, अगर चाल तभी खराब होगी जबकि बच्चे का आपने ओवर साइज़ का Diaper पहनाया है। तो बच्चे को हमेशा साइज़ में ही रह करके Diaper पहनाना चाहिए, वेट के हिसाब से Diaper पहनाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, I hope आपको मेरा ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा Diaper के ऊपर कि बच्चों को Diaper पहनाना ठीक है या नहीं है और पहनाने से पहले आप क्या क्या बातों को ध्यान में रख सकते हैं। तो बस इसी के साथ मैं वीडियो यहाँ पे फिनिश करती हूँ। मिलती हूँ आपको एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।